तो जिन्दगी के साथ और जिन्दगी के बाद भी यदि कुछ सोच रहे हो हार आदमी सोचता है तो L.I.C. कर लेता है ऐसी भागवत जी भी L.I.C. है जो आप थोड़ा थोड़ा भी सुने भागवत खोथी पाट लायक हो तो कराने के कराओ ताकि जीवन में मुक्ती आप किस आप अपने पुन्य से अपना मोक्ष प्रसस्थ कीजिए कल हम लोगों ने सुना कि राजा परिक्षित को साथ दिन में मरने का श्राप लगा परिक्षित जी को श्राप क्यों लगा क्योंकि संत जी का अपमान हो गया राजा परिक्षित ने कल्योग को रहने के चार कमरे बन ता सट्टा बट्टा आप खेलते हैं जुआ भाई आप जुआ खेलते हो नहीं जुआ खेलते हैं पत्ते बत्ते नहीं आप तो खेलते हैं जुआ ना खेला तो पांडवों ने जुआ खेला तो जुआ के कारण 12 साल और एक वरस का ज्यातवास 13 साल का बनवास हो गया तो जुआ अच्छा नहीं है चाहे आप किसी भी प्रकार का जुआ खेलें जुआ नुकसान कराता है सारी मेहनत की जमापूंजी खतम कर देता है आपको जुवा में लगता है मिल जाएगा रतों रात धन्ना सेठ हो जाएंगे ऐसे ही तुमारे बागदादे सोच सोच के मर गए जुवा से कोई धन्ना सेठ होता तो सब जुवा खेलते फिर है न इसलिए चक्कर मेना पड़ो मेहनत पे विश्वास रखो पैसे का सही उप्योग करो जुवा खेलने से धन बढ़वी जाए तो जुवा से कमाया हुआ धन अच्छा नहीं होता जुवा सट्टा का धन अच्छा नहीं होता जैसे पैसा ही कमाना है तो कोई इस्तरी न अपने सरीर को बेंचने लग जाती है तो देखो पैसा एक इस्तरी वो है जो घर में जाडू पहुचा करके पैसा कमाती है और एक इस्तरी वो है जो अपने आपको बेंच करके पैसा कमाती है पैसे तो दौनों कमा रही है पर आप बताओ जरा किसका पैसा अच्छा है सरीर बैच के कमाना या जाड़ों पहुचा मेहनत करके कमाना भाई हम मेहनत करके कमाए हम पसीना बहा के कमाए पैसा कमाना इसका मतलब ये नहीं कि आप गलत तरीके से कमाने गलत होता है जितना गंदा सरीर बेंच करके कमाया हुआ धन है उतना ही गंदा जुआ खेल के कमाया हुआ धन है जुआ खेलने से बुध्धी बिगड जाती है दुर्योधन ने जुआ खेला बुध्धी बिगड गई भावजाई के कपड़े उतरवा रहा है भावी के दुर्योधन की सगी भावी है माता द्रौपदी भरी सभामें द्रौपदी के बाल पकड़ के दोसासन और कपड़े उतार कर अपनी भावी को निर्वस्त्र किये जा रहा क्यों? क्योंकि जुआ खेलने वालों की बुद्धी कैसी होगी? ऐसी ही होगी जुआ खेलने का परिणाम कैसा होगा? ऐसा ही होगा इससे बहतर आप क्या कलपना कर सकते हैं और क्या उमीद कर सकते हैं इन लोगों से जुआ खेलने वाले कितने अच्छी सोच के होंगे? दुर्योधन से अच्छी सोच जुआ खेलने वालों की भला क्या होगी? इसलिए जैसे कुछ इस्त्री अपने सरीर को वेच कर पैसा कमाती है उसी लेवल का पैसा है जुगा का क्योंकि दुरियोधन ने जुगा खेला तो वो भी सरीर को देखना चाहेता उतार दो इसके कपड़े मैं भी इसे निर्वस्त्र देखना चाहेता हूँ और निर्वस्त्र करके इसे मेरी गोद में बिठा दो, दुरियोधा ने बोला ना, इसे मेरी जंगा पर बिठा दो और जुवानियों का साथ देने करण बैठे, तो वो भी क्या बोल गए, कि तेरे तो पांच-पांच पती है, छटा मुझे बना ले तो जुवा खेलने वालों की संगती करने वाले कितने अच्छे होंगे, चाहे वो करण ही क्यों ना हो, चाहे वो पितामा भीष्म ही क्यों ना हो, भीष्म पितामा भी तो चुपचापत मासा देख रहे हैं, कहां बचाने का प्रयास की अमाता दुरबदी को, कहां धर्म की बा पुष्ट हो जाती है जुआनियों की संगत करने से इसलिए जैसी संगत वैसी रंगत